जोतिश शास्त्रों के नुसार हर महा के एक रश्न पक्ष में आने वाली अमावस्या तिथी बहुत महतुपूर होती है इस दिन सच्चे मन से जो मुराद मांग ली जाए तो ववश्य पूरी हो जाती है कहा जाता है अमावस्या के दिन प्रेतात्माओं को ज़्यादा सक्रिता दी जाती है इसलिए चौदश और अमावस्या के दिन बुरे कारियों तथा नकारात्मक विचारों से दूरी बनाए रखने में ही भलाई होती है इस दिन जो भी धार्मिक कार्यों तथा मंत्र जाप पूजा पाठ आधी पर विशेश दिहन देता है उसका कल्याण हो जाता है पित्र दोश से भी इन सभी उपायां को करने से मुख्ती मिलती है जून में तेरे तारीख को आने वाली इस महामावस्या पर विशेश संयोग बन रहा है जिसमें चार राशियों की किसमत चमकने वाली है इनके जीवन में बहुत सारी खुश्यां आने वाली है चलिए आपको बताते हैं कौन सी हैं वो चार राशिया सिंग राशी आपको बता दें इस राशी के जातकों की किस्मत जून में खुलने बाली है जून महिने में आपको धन्मान बनने से कोई नहीं रोग पाएगा आप हमेशा हमेशा के लिए माला माल हो जाएंगे तेरे जून को बन रहे इस महासेयोग में आपके कई सारे काम शुब रहेंगे इस अमावस्या पर आप जल्दी ही पैसे वाले बनेंगे मेश राशी, मेश राशी वालों के लिए जून का महिना काफी लगे साबित होगा कन्या राशी, कन्या राशी के जातकों को जून के शुरुवाती दिनों में ही लाभ मिलने से फाइदा होने वाला है पैसा इस कदर आएगा कि संभाल पाना मुश्किल हो जाएगा अब की बार अमावस्या पर इस राशी वालों के किसमत चमक उठेगी घर में आपसी प्यार बढ़ेगा किसी भी प्राने मेत्र से मुलाकात हो सकती है धनलाव होने की संभावनाएं नजर आ रही है कुम्भराशी, कुम्भराशी वालों के लिए जून के महिने में अमावस्या पर काफी सुब योग बन रहा है यह मैना इस राशी के लिए काफी सुब रहेगा इसके लिए घर में बहुत सारी खुश्या आएंगी संतान के ओर से इनको सुखत समाचार मिलेगा निकी सभी मनुकामनाएं पूरी होंगी धनलाव होने की चांच बन रही है नौकरी में प्रमोशन भी हो सकता है थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है इस दिन आप पूजा पाठ करके अपने पित्रों के साथ खुश रह सकते हैं नेक्स नाइन स्प्रिच्वल से आकाश की रिपॉर्ट